भारतिय रेल्वे ने 75 वे स्वतन्प्रता दिवस समारों के उपलक्ष में की आई आर 21 नाम के दुनिया के सबसे पुराने काम करने वाले भाप इंजन 166 साल पुराने लोकोमोटिव का हेरिटेज रन किया की आई आर 21 द्वारा एक हेरिटेज विशेश सेवा चिन्नेई एगमोर और कोडम बक्कम रेल्वे स्टेशनों के बीच 15 अगस्त को दो पहर धाई बजे चलाई गई एकस्प्रेस यायार 21 लोकोमोटिव को मूल रूप से 1815 में इंग्लैंड से भारत भेजा गया था 1909 में सेवा से हचने के बाद इसे बिहार में जमालपुर कार्यशाला में 101 से अधिक सालों 2009 तत एक प्रदर्शनी के रूप में रठा गया था पेरंबूर लोको वर्ट्स ने 2010 में इंजन को पुनर जीवित किया और यह 45 किलोमीटर प्रती घंते की अधिक्तम गती प्राप्त कर सकता है और इसमें ट्विन एर ब्रेक सुविधाओं के अलावा एक यांत्रिक हैंड ब्रेक है ब्रेकिंग सिस्टम, वाटर पंप और ट्रेन की लाइटिंग के लिए कोच पर डीजल जनेरेटर सेथ लगाया गया है पहला हेरिटेज रन 15 अगस्त 2010 को चैन्ने सेंट्रल रेलवे स्टेशन से अवादी तक दो डिब्बो के साथ आयोजित किया गया था वही आठवा हेरिटेज रन 15 अगस्त 2019 को चैन्ने एगमोर और कोडमबक कम रेलवे स्टेशनों के बीच एक कोच के साथ आयोजित किया गया था इससे एक दिन पहले 15 अगस्त को विशेश हैरिटेज चलाने की पूर्व संध्या पर इई आई आर 21 के लिए चायल रन का आयोजित किया गया था सीटी की सुन्दर भनी आपको उन दिनों से धाप लोकोमोटिव के समय में वापस भेज देगी सीटी किया था रनी आपक। अगर रेल्वे से जुड़ी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को सोशल मीडिया में जरूर शेर करें आगे आपकिस टॉपिक पर वीडियो देखना चाते हैं कमेंट में जरूर बताएं और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए हमारे पेस्टूप पेज को फॉलो और यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें जय हैं